हेलो गाइज वेलकम तो दे चैनल दी आटो रिव्यूज आम यूर होस्स तोनेल एंड आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं हुंडई वैनू के बारे में वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बता दो कि पहले इस चैनल का नाम इज माई कार सर्च हुआ करता था और अब मैंने इस चैनल का नाम चेंज करके दी आटो रिव्यूज कर दिया है लेकिन इस चैनल पर आपको पहले की तरह ही quality car और automobile related news, reviews, comparisons मिलते रहेंगे तो आप इस चैनल को subscribe कर लिजे और अगर subscribe कर चुके हैं पहले से तो इस चैनल के साथ ऐसे ही support बनाए रखेंगे तो चले सूर्य करते हैं इस वीडियो को इस वीडियो में हम बात करेंगे Hyundai Venue के बारे में Hyundai Venue जो है वो एक sub compact sub 4 meter SUV होगी Hyundai की तरफ से जिसको नाम दिया गया है Hyundai Venue Hyundai Venue को एक connected car की तरह Hyundai प्रोजेक्ट कर रही है और इसका जो design है इसमें जो features हैं वो काफी कमाल को होने वाले हैं इस segment को देखते हुए और इसमें बहुत सारे segment first features भी मिलने वाले हैं जिनके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Hyundai Venue के लुक के बारे में तो लुक आप खुदी देख सकते हो काफी सांदार लुक है बहुत ही बहतरीन SUV लुक दिया गया है और यह काफी बहतरीन दिख रही है इसके front और rear और side से भी अगर car को देखा जाए तो इसकी जो लुक है वो really ए लेटर का Kappa T GDI petrol engine जो देगा 120 PS की maximum power और 17.5 kg का maximum torque और यह आएगा 7 speed DCT transmission के साथ यानिकी 7 DCT transmission dual crush transmission system और manual transmission दोनों में 1 लेटर वाले engine के साथ आपको मिल जाएगा इस 1 लेटर कापा T GDI petrol engine की खास बात यह होगी कि यह काफी कह सकते हैं कि एक compact engine होगा जो आपके performance को बढ़ाएगा और साथी साथ fuel efficiency को भी काफी जादा enhance करेगा तो इसमें आपको काफी अच्छा fuel efficiency भी मिल जाएगी और performance तो मिलेगी ही मिलेगी और इसी वज़ए से Hyundai Venue इस engine के साथ ही अपने dual class transmission system यानिकी 7 speed dual class transmission system को भी launch क दरने वाली है इस Hyundai Venue में और यह manual transmission के साथ भी engine मिलेगा इसके साथ ही दो और engine options है जिसमें 1.2 litre का petrol engine है जो 83 PS की power देगा और यह सिर्फ 5 speed manual transmission के साथ ही आएगा इसके साथ ही diesel में इसमें 1.4 litre का diesel engine होगा जो 90 PS की power देगा और यह 6 speed manual transmission के साथ आएगा अगर हम बात करें इसके ARI certified mileage की तो वो अभी तक Hyundai ने disclose नहीं किया है लेकिन यह काफी बहतरिन होने वाली है Subcompact SUV की जहां तक बात है तो क्योंकि इसका जो 1 litre वाला जो petrol engine है वो काफी बहतरिन mileage दे सकता है जहां तक संभावन है अगर हम बात करें इसके dimensions की तो इसमें आपको इसकी जो length होगी वो 3995 यानि कि 3995 mm की होगी इसकी width जो होगी वो 1770 mm की और इसकी जो height होगी वो 1590 mm की इसका wheel based 2500 mm का होने वाला है जिससे कि इसमें आपको inside काफी space मिल जाएगा इसमें बहुत सारे amenities, comfort और convenience के features मिलने वाले हैं साथी साथ इसमें काफी advanced safety technology भी मिलने वाली यानि कि safety के front पे भी Hyundai की अन्य कारों की तरह Hyundai venue भी काफी बहतर रहने वाली यानि कि इसमें आपको ABS, CBD, dual air bag के साथ साथ आपको इसके top end variant पे 6 air bag का option भी मिल सकता है साथी साथ इसमें आपको 69% advanced high strength steel और high strength steel HSS और AHSS का combination मिलेगा जिससे कि इसका जो outer body है वो काफी ज़्यादा strong हो जाता है इसके साथ ही इसमें जो advanced connectivity और multimedia systems भी मिलने वाले हैं और ये इंडिया की पहली first smart connected SUV बताई जा रही है Hyundai की तरफ से और इसमें आपको connectivity के बहुत सारे options मिलेंगे Hyundai blue link app के तुरू जो आपकी car को cloud से connect करेगी और इस app के तुरू आप हमेशा अपनी car से connected रह सकते हो यहां पर Vodafone Idea के साथ Hyundai का collaboration है और यहां पर आपकी car में Vodafone Idea का एक e-seam लगा रहेगा जो cloud based wireless recognition platform से connected रहेगा और ये global AI जो company है उसके द्वारा बनाया गया है तो यहां पर आपको बहुत सारे artificial intelligence और connected cars के features भी आपको इसमें मिलने वाले हैं जिसमें आप बताया जा रहा है क 33 features होंगे multimedia और advanced connectivity के जिसमें की 10 features ऐसे हैं जो इंडिया specific बनाये गये हैं ताकि आप अपने car से और भी जादत अच्छे तरीके से connect रह सकें अपने car को safe रख सकें इसमें आपको safety, convenience और vehicle management system के साथ था vehicle management relationship services का भी option मिल जाएगा यानि कि अपनी car के service को उस कार को diagnosis कर सकते हैं कार में क्या कुछ problems हैं क्या कुछ settings हैं वो सब भी आप इसके advanced connectivity systems के साथ आप देख सकते हैं इसमें आपको Hyundai venue में Hyundai के अनिकार की तरह ही आपको 3 years का warranty मिल जाएगा इसमें आपको 3 years का unlimited kilometers की warranty भी मिल जाएगी साथी साथ इसमें आपको Hyundai के अनिकारों की तरह 3 साल का roadside assistance भी मिल जाएगा अब हम बात कर लेते हैं इसमें आने वाले segment first features की तो इसमें सबसे पहली कि जिसमें आपको segment first में 7 speed DCT transmission मिलने वाला है जो इस segment की किसी भी कार में नहीं मिलता है इसमें आपको wireless charger का option भी मिलने वाला है इसमें आपको air purifier का option मिलेगा इसमें आपको projector fog lamp भी मिलेंगा जो इस segment में किसी अने कार में अभी तक नहीं मिलते हैं इसमें आपको HD display का जो touchscreen environment system होगा वो मिलेगा इसमें आपको chrome outside door handles, wheel air curtains, arcmage का sound system, eco coating और 3 years की unlimited kilometers की warranty भी मिलेगी साथी साथ 3 years का roadside assistance भी मिल जाएगा इसके साथ ही इसमें आपको electric sunroof, cruise control, voice recognition, rear race events, corning lamp जैसे features भी आपको मिल जाएगे इसके साथ ही जैसे कि मैंने पहले बताए इसमें आपको 6 air bag मिल जाएगे, speed sensing auto door lock मिल जाएगा, ESP, ESC, VSM यानि की vehicle stability management जैसे program भी आपको मिल जाएगे hill assist control भी मिल जाएगा, brake assist control भी मिल जाएगा, ABS, EBD तो मिलेंगे ही मिलेंगे, सायाथ में, ISO fix, child safety mounts भी मिल जाएगे और इसमें आपको full connectivity, Hyundai blue link के त्रू मिल जाएगा, इसमें आपको remote start और stop को option मिल जाएगा, remotely आप door को open कर सकते हैं, AC को on कर सकते हैं, light control कर सकते हैं remote के त्रू, यानि की app के त्रू, इसमें आपको real time traffic information जैसे features भी आपको मिल जाएगे, तो overall अगर इस car के features को देखा जाएगे, यह fully connected car होने वाली है, जो आपको आपकी car से लगातार connected रखेगी, whether आप car के पास हैं या car से दूर हैं, आप हर जगह से अपनी car को जान सकते हैं, किस position में आपकी car है, lock है, unlock है, क्या है, आप चाहें तो अपनी car को remote के त्रू, यानि कि app के त्रू, AC on कर सकते हैं, car के engine on कर के AC को on कर सकते हैं, और आपके जाने तक car आपकी cool हो चुकी होगी, तो यह सारे vehicle connectivity जो आजकल बहुत ही hype पे है, वो सारे features आपको Hyundai Venue में मिल जाएंगे, तो यह तो तो features जो Hyundai Venue में मिल जाएंगे, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो आप इस वीडियो को like कर सकते हैं कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, अगर आपके पास कुछ सवाल है या सुझाओ है, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लिजे, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही car news, reviews और car comparison के videos मिलते रहते हैं, तो मैं मिलता हूँ आ या सुटित चलिये, bye bye, take care. so from now onwards it is known as the auto reviews and formerly you know it was known as age by car search so now it has a new name the auto reviews so keep supporting like you have supported till now and from now onwards you will be seeing the regular videos on this channel the auto reviews and if you have not subscribed to this channel please subscribe or subscribe bell icon ko bhi press kar dijiye ta ki aane wali videos ke notifications sab se pahle aapko milte rahe so don't forget to hit the bell icon and subscribe so see you inside the next video bye bye thank you